फोटो शूट पर हर बच्चा अपने तरीके से पेश आता है एक बंदा मुश्किल से ही लेंज का ढर भगाता है जबकि दूसरा पैदा ही फैशन मॉडल बनने के लिए होता है हमारी वीडियो में देखिए अलग-अलग तरह के बच्चे कॉलिज फोटो शूट पर बलकि जड़वा भाई भी फोटो से अलग तरह से पेश आते हैं चलो तयार हो जाओ वाँ ये बढ़िया है नहीं इससे नहीं होगा चियर करो ऐसे बिलकुल नहीं तुम इतना क्यों शर्माते हो चलो उसके बारे में बात करें तुम क्या महसूस करते हो मैं क्या महसूस करता हूँ मुझे लगता है मुझे भागना चाहिए तयार हो चलो मुझे मेरे दोस्त के साथ फोटो चाहिए वाँ कुछ स्टूडेंस को फोटोग्राफर का खास द्यान चाहिए होता है और मैं तुम दोनों को एक शॉट में कैसे लाओ ये काम नहीं किया रुको मेरे पास एक आइडिया है थोड़ा नीचे जुको बिल्कुल बढ़िया तुम पोज कर सकती हो मैं तयार हूँ हम्म ये काम करेगा क्या खुब सुरत दुनिया है क्या ये उसकी आभा है मुझे पक्का पता है कि मैंने फिल्टर नहीं लगा है हेई तुम कहां जा रही हो ओ वो ही पेस पड़ाकू बच्चों का अपना ही तरीका होता है फोटो खिच्वाने का फोटो बहुत बोरिंग हो रहा है तुम्हे कुछ बदलने की जरुरत है कोई दिक्कत नहीं ये काफी नहीं है एक मिनट ये रही मैं क्या हम कुछ और डाल सकते है खुशी से वाँ बुरा नहीं ये अच्छा है कि एलबम फोटोस में सारी जरुरत मन चीज़े होंगी बढ़िया कुछ बच्चों को नॉर्मल फोटोस खिचवानी नहीं आती क्या? कर रही हूँ ओ, मैं देखता हूँ रुको हेई, हम यहाँ पहले आये थे मैं यहाँ आगे खड़ा होना चाहती हूँ यह सही नहीं है मुझे छुपाओ मत मेरे रास्ते में मत खड़े हो कोई दिकत ओ, नहीं कम से कम हम सब के आगे हैं हर बच्चे के पास ग्रेजुएशन एल्बम में एक हैंसम दोस्त होता है वो कितना हैंसम है शुक्रिया लड़कियों मिलते हैं यह रही तुमारी फोटोस और तुमें एक बढ़िया फोटोग्राफर हो वो सारी देखना चाहते हो यह लो बलकि फोटोग्राफर भी उसकी सुन्दरता नहीं जेल पाई गुड आफ्टेनूर क्या आप थोड़ी लाइट कम कर सकते हैं क्या यह ठीक है बढ़िया अब मेरे हाथ देखो यह जादूगर बच्चा फोटोशूट के समय भी जादूगर ही है तुम क्या कर रहे हो मुझे तुम्हारी पिक्चर लेने दो हाँ बिलकुल मुझे लगता है मुझे बीमार महसूस हो रहा है माफ करना माफ करना मैं इसके लिए कुछ नहीं कर सकता यह मुझे से भी तागतवर है क्या हमारा हो गया खैर मुझे अब तुम्हें छोड़ना चाहिए वो कहां गया अपना मेकप ठीक कर लो फोटो सही नहीं दिख रही ठीक है कोई दिक्कत नहीं कॉलेज की लड़कियों को फोटो शूट से पहले सही मेकप करने की जरुरत होती है वाँ मैं कुछ नहीं देख पा रहा बाई तो अब हमारे पास यहां क्या है सबसे जरूरी चीज़ यह है कभी भी कुछ जादा नहीं करना मैं तयार हूँ चलो शुरू करें कुछ खास नहीं यहां बहुत ऐसे बच्चे होते हैं जिनकी फोटो अच्छी नहीं आती लेकिन कैसे फिर से कोशिश करो यह क्या है बस रुको शायद सेटिंग में कुछ गड़ बढ़ है मुझे दिखाओ मुझे सही में समझ नहीं आ रहा क्या तुम मजाब कर रहे हो ओ दियर क्यो हाई तयार हो जाओ अपने बाल ठीक कर लो ओ आच्छू और यहां ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनकी किसे भी स्थिति में अच्छी फोटो आती है यह चादू है बढ़िया इसे समझा नहीं सकते लेकिन ऐसा होता है हाई हेई यही रुको शायद तुम्हें हेट उतारनी चाहिए ठीक है तुम्हें अभी भी हेट उतारना चाहिए कोई दिक्कत नहीं मैंने कहा हेट उतारो मैंने किया क्या यह चिपका है मैं कह रहा हूँ इसे उतारो यह वाला भी ठीक है प्लीज इसे उतारो हो गया ओ तुम्हें ऐसे ही रहो शुक्रिया मैं तैयार हूँ अम्हेर अब ठीक है हाँ मैं फुटबॉलर हूँ मैं विजेता हूँ मैं सबसे बढ़िया हूँ सुनो अपना हेलमेट उतार दो इसकी वज़ा से तुम्हारा मूँ छुपा है मैं नहीं कर सकता आउच खेर ऐसी चीज़े होती रहती है खेर मुझे दिखाओ वो क्या है सब कुछ बढ़िया है फोटोस एकदम बढ़िया है मुझे पसंद नहीं आई रोश्नी काफी नहीं है अब कोशिश करो खेर सब ठीक है मुझे देखने दो ये बढ़िया एंगल नहीं है थोड़ी पास आओ पास आओ अब क्या बिकार देखो इसे कैसे करना चाहिए अच्छा पोस करो ये बढ़िया फोटो है अब तुम्हारी बारी है क्या ये ठीक है ये कुछ और चीज है पहले ही चली जाती ये नहीं वो नहीं आखिरकार हेलो बैठो चलो अब शिरू करते है क्या तुम तयार हो चलो क्या तुम्हें फोटो जेना पसंद है अपने जवाब नीचे कमेंट में लिखे ये दुख ही है क्या तुम स्माइल कर सकते हो चीज बोलो हाँ चीज नहीं ये चीज नहीं है पार्सले ज़ादा लग रहा है क्या कहा ओ नहीं कितनी शर्म की बात है रुको अभी हमारा हुआ नहीं क्या आपको हमारी वीडियो पसंद आई फिर इसे लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल पर क्लिक करना ना भूले मिलते हैं